नमस्कार दोस्तों आजम बात करेंगे खजुवाला की। यह इलाका कोई पुराना इलाका नहीं है, पहले यह इलाका रेगिस्तान था, चारो तरफ रेट के टिले वा करते थे, लेकिन सन 1908 में इंद्रागंदी नहर की नुपगडशाका का पानी इसको मिलने लगा और यहां की जमीने सोना उगलने लगी, चार किसानों को अपनी जान गवाने पड़ी, यहां की भगोलिक स्तिती की बात करें तो यह इलाका थारेगिस्तान में स्तित है, काटेदा जाडिया रेतिले टिले चारो तरफ नजर आते हैं, किकर आप, खेजड़ी, तुम्बा, प्राकर्तिक वनस्पती यहां पाई जाती गवार ने रेतिले टिलों को हर्याली के रूप में समगरे रूप दिया है, लेकिन अब हालात बदल गए है, 2000 के बाद पानी की कम उपलबदता के करण किरसी कारियों में ब्रेक लग गया, जिपसम इस छेतर की चत्तानों में पाया जाने वाला आम खनीज है, यह कस्बा ते इस जिपसम को उत्तर भारत के शहरों में यहां से भेजा जाता है, यहां पर कई तेल मिले कपास की मिले वाइंतों के कारखाने है, एक समय ऐसा भी था जब ख़जुवाला कपास की उच उपज के लिए जाना जाता था, लेकिन अब कपास के कई कारखाने बंद कर दिये तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, धन्यवाद झाल झाल